Hello everyone and welcome back in my YouTube channel Chempariksha. आज हम करने वाले हैं chemical properties of haloalkane and haloarene. So it is part eight video. इससे पहले हमने कर चुका है फिजिकल प्रॉपर्टीज़, अब हम चलेंगे आगे chemical properties की तरफ। सो chemical properties जो होंगी हमें कैसे पता चलेंगी haloalkane की और haloarenes की, तो हमें कुछ ऐसी रिएक्शंस करवानी पड़ेंगी जिससे हमें कैसे पता, उनका केमिकल नेचर पता चल पाएगा haloalkane और haloarenes का। सो, इसकी भी chemical properties की थ्री कैटेगरीज हैं जिसके हिसाब से हम देख पाएंगे chemical properties haloalkane और haloarenes की। So they are divided into three categories. First है nucleophilic substitution reaction. So nucleophilic substitution reaction की हेल्प से हम क्या कर पाएंगे, ये जान पाएंगे कि हमारे जो haloalkane और haloarenes हैं वो कैसा नेचर शो करते हैं टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। फिर है हमारे पास elimination reaction and then reaction with metals. फिर हम उसका रिएक्शन करवाएंगे मेटल्स के साथ, ठीक है। तो हम अभी देखेंगे बारी बारी करके कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होती है और फिर elimination and then reaction with metals. So सबसे पहला है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो सबसे पहले हम, हमें पता होना चाहिए कि न्यूक्लियोफाइल क्या होता है। एक होता है न्यूक्लियोफाइल और दूसरा होता है इलेक्ट्रोफाइल। ये आपने वैसे पहले पढ़ा हुआ है, फिर भी मैं दोबारा बताऊंगी आपको। सो न्यूक्लियोफाइल वो स्पीशीज़ होती हैं जो न्यूक्लियस को, यानी कि पॉजिटिवली चार्ज्ड, जो भी पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज़ को अट्रैक्ट करती हूँ। फिली यानी कि अट्रैक्शन या फिर लविंग, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज को कौन अट्रैक्ट करेगा? नेगेटिव चार्ज। तो यानी कि न्यूक्लियोफाइल्स कौन होंगे? नेगेटिवली चार्ज, क्योंकि वो लोग क्या कर रहे हैं, पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज़ को क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो यानी कि न्यूक्लियोफाइल्स का खुद का चार्ज क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज़ जो भी हैं हमारे पास, हेलोजन्स हैं या फिर कोई और है, तो वो सब के सब क्या हैं हमारे पास, न्यूक्लियोफाइल्स हैं, ठीक है। अब न्यूक्लियोफिलिक का मतलब तो हमें समझ में आ गया, यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल्स यानी कि नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उनका सब्स्टिट्यूशन करवाना, यानी कि उनको सब्स्टिट्यूट कराने का मतलब है यहाँ पे उनको नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज़ की जगह पे लगा देना, क्योंकि नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज़ की जगह नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज़ वाला ही ले पाएगा, यानी कि न्यूक्लियोफाइल्स ले पाएंगे। तो नेगेटिव चार्ज स्पीशीज़ कैसे उसकी जगह ले पाएंगे, ये हम रिएक्शन से समझेंगे कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होती है। तो सबसे पहले हम लेंगे एक बार haloalkane आर एक्स, उसके बीच में होंगे इलेक्ट्रॉन्स जो कि थोड़े थोड़े ये अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, और ये बन जाएगा स्लाइटली नेगेटिव और ये बन जाएगा स्लाइटली पॉजिटिव बनेगा। अब इसमें कौन अट्रैक्ट, इसमें कौन अटैक करेगा, हमारा न्यूक्लियोफाइल। जैसे कि हम न्यूक्लियोफाइल मान रहे हैं वाई नेगेटिव को, कोई भी नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज, तो वाई नेगेटिव को हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये कोई न्यूक्लियोफाइल होगा, ठीक है।
अब क्या होगा, ये नेगेटिवली चार्ज है तो इसकी जगह कौन ले पाएगा, नेगेटिवली चार्ज वाला, यानी कि ये जो एक्स है इसकी जगह, क्योंकि ये अभी नेगेटिव है तो इसकी जगह कौन लेगा, वाई नेगेटिव लेगा। तो ये क्या करेगा, यहाँ पर जाके सब्सटीट्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगी, अब ये बन जाएंगे आर, आर एक्स था पहले, अब वाई ने इसकी जगह ले ली और ये क्या बन गया है, आर वाई, ठीक है। अब एक्स बेचारा क्या हो गया, बाहर निकल गया, उसको क्या कर दिया हमने, बाहर निकाल दिया, ये बन गया एक्स नेगेटिव, अपना जो आयन है वो लेके इलेक्ट्रॉन्स को लेके निकल जाएगा, ठीक है। तो अब बन गया आर वाई और एक्स नेगेटिव बाहर पे। तो ये जो आर वाई बना, क्योंकि ये इसने क्या किया, ये सब्सटीट्यूट होकर के, यानी कि इसकी जगह लग करके बना है, तो इसके इस प्रोडक्ट को हम क्या बोलते हैं, सब्सटीट्यूएंट प्रोडक्ट। तो मैं इसको लिख देती हूँ सब्सटीट्यूएंट प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये क्या है, सब्सटीट्यूएंट प्रोडक्ट है, क्योंकि ये सब्सटीट्यूट होके बना हुआ है इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, सब्सटीट्यूएंट प्रोडक्ट रखा गया है, ठीक है, समझ में आया। तो ये क्या होती है, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, जहाँ पर क्या है, एक न्यूक्लियोफाइल है हमारा वाई नेगेटिव जो कि सब्सटीट्यूट कर रहा है, ऑफ कोर्स वो नेगेटिव चार्ज वाले को ही सब्सटीट्यूट कर पाएगा, पॉजिटिव को नहीं कर पाएगा। सो वो क्या करेगा, नेगेटिव पार्ट वाले को सब्सटीट्यूट करके उसकी जगह लग, मतलब उसकी जगह में लग जाएगा और वो प्रोडक्ट बनाएगा। उस प्रोडक्ट को हम बोलते हैं सब्सटीट्यूएंट प्रोडक्ट, क्योंकि वो सब्सटीट्यूट होकर के बना हुआ है। ओके, समझ में आया nucleophile nucleophilic substitution reaction. Okay, अब न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन की भी सब टाइप्स होती हैं। क्या टाइप्स होते हैं, तो types of nucleophilic substitution reaction, तो देयर आर टू टाइप्स, इसके दो टाइप्स होती हैं। सबसे पहला टाइप है सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर, यानी कि एस एन वन रिएक्शन होती है एक, और दूसरी होती है substitution nucleophilic bimolecular S N two reaction. तो एक होती है यूनिमॉलिक्यूलर, दूसरी होती है बाईमोलिक्यूलर। बाईमोलिक्यूलर इसीलिए एस एन टू, ठीक है, एस एन वन यानी कि सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक, और टू इसलिए क्योंकि ये बाईमोलिक्यूलर है, और एस और एन यहाँ पे फिर से सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक, और वन यानी कि यूनिमॉलिक्यूलर के लिए है, तो ये एस एन वन और ये हो गई एस एन टू। अब ये एस एन वन और एस एन टू रिएक्शंस क्या होती हैं, अब इनको हम बारी बारी करके अच्छे से समझेंगे, इनका मैकेनिज्म देखेंगे ये कैसे हो रही हैं। तो हम देखेंगे सबसे पहले सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमॉलिक्यूलर यानी कि S N one reaction. So S N one reaction को समझने के लिए हम उसका सबसे पहले देखेंगे मैकेनिज्म कि ये कैसे होता है। सो, इसको करेंगे क्वेश्चन आंसर फॉर्म में। तो ये क्वेश्चन है, explain the mechanism involved in S N one reaction. तो ये जो इसका मैकेनिज्म पूछते हैं एस एन वन रिएक्शन का, ये जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए इसको समझने के लिए आपको ध्यान देना होगा। ओके।
तो सबसे पहला स्टेप होता है इसका, जो स्टेप होता है ये हमें बाद में पता चलेगा कि सबसे पहले स्टेप में हुआ क्या। वैसे तो फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन इसमें होता है, ठीक है, बट ये हम रिएक्शन करने के बाद बताएंगे कि इसमें होगा क्या। तो हम क्या करते हैं, SN1 reaction में हम लेते हैं 3 degree alkyl halide. Okay, 3 degree alkyl halide यानी कि इसमें होंगे 3 alkyl groups attached with 1 halide group attached with the carbon atom. So जो ये कार्बन होगा वो होगा पहले एक अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा। ओके, तो हम इसे करेंगे थ्री डी वे में शो कि वो थ्री डी में किस तरह दिख रहा होगा। ओके, एक कार्बन होगा यहाँ पे हमें दिख रहा है, ऊपर पे है, ठीक है। एक होगा कहाँ पे, एक होगा हमारे, हमारे पास होगा। ओके, ये होगा अबव the plane, ठीक है, इसे मैं वेज, फ्लाइंग वेज फॉर्मूला से शो कर रही हूँ। ये होगा हमारे पास अबव the plane और इसे हम कह सकते हैं हमारे सामने हमें दिख रहा होगा, ये बहुत पास होगा इसलिए इसे हम इस तरह से शो करते हैं। और एक जो होगा अल्काइल ग्रुप वो होगा बिलो the plane, यानी कि प्लेन के नीचे होगा और वो हमारी नज़रों से थोड़ा दूर होगा, है ना। तो दूर होगा तो दूर वाले को इसी तरह से शो करते हैं हम डैश करके, है ना। तो ये वाला अल्काइल ग्रुप इस तरह से शो कर दिया हमने, तीनों को शो कर दिया। अब जो ये होगा ये किससे फर्दर अटैच्ड होगा, ये होगा अल्काइल हलाइड। हलाइड जो होगा इससे अटैच्ड होगा, ठीक है। तो ये अल्काइल हलाइड इस तरह बनाएगा, तो हलाइड है तो ये क्या करेगा, यहाँ पे जो बॉन्ड के कार्बन होंगे ये अपनी तरफ इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा और ये बन जाएगा नेगेटिव ऑफ कोर्स। फिर क्या होगा इस स्टेप में, क्या होता है, ये जो स्टेप होता है ये बहुत ज़्यादा धीरे धीरे होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, स्लो स्टेप, ठीक है। स्लो स्टेप होता है और हम जानते हैं जो स्टेप स्लो होता है उसी का हम रेट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये स्टेप कैसा हो गया, एक तो स्लो हो गया और ऊपर से हम इसका क्या कर सकते हैं, रेट भी फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि हम सिर्फ जो स्लो होगा उसी का ही रेट डिटरमाइन कर सकते हैं, फास्ट स्टेप का नहीं कर सकते हैं। सो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है ये। तो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में क्या होता है अब वो देखेंगे हम। हमारे पास क्या बन जाएगा, क्योंकि ये हलाइड तो निकल गया, तो अब क्या बच गया हमारे पास, हमारे पास बच गया एक कार्बन, ठीक है। अब क्योंकि ये जो कार्बन है यहाँ से ये चीज़ हट चुकी है, तो ये जो होंगे अब थोड़े पास पास आ जाएंगे, है ना। ये थोड़ा इधर आ जाएगा, ओके, ये थोड़ा इधर आ जाएगा और ये आ जाएगा इधर थोड़ा सा, और ये वाला जो होगा यहाँ पे हो जाएगा, होगा। तो ये अब कार्बन क्योंकि यहाँ से निकल गया तो इसने अपने इसके इलेक्ट्रॉन्स जो है चले गए, लूज कर लिए हैं, तो इस पर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव आएगा। और ये क्या हो जाएगा, अपना नेगेटिव चार्ज लेकर के बाहर हो जाएगा, एक्स नेगेटिव हलाइड निकल जाएगा, ठीक है। तो ये है पहला स्टेप। तो पहले स्टेप में क्या बन गया ये हमारे पास, कार्बोकैटायन, क्योंकि इस कार्बन के पास क्या है, कैटायनिक चार्ज है, तो इसे हम क्या कहेंगे, कार्बोकैटायन। तो फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन हुआ फर्स्ट स्टेप में, ठीक है। तो ये था 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड, ठीक है, 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड था ये। पहला स्टेप तो हमने ये देख लिया। अब देखेंगे हम इसका नेक्स्ट स्टेप।
नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जो हमारे पास कार्बोकटायन था फर्दर उसकी रिएक्शन होगी। ये रहा कार्बन, ये रहा इसका अल्काइल ग्रुप और ये वाला होगा हमारे पास में होगा, ठीक है, अबव द प्लेन, ये होगा बिलो द प्लेन, और ये है यहाँ पे कार्बोकटायन, ठीक है, ये कार्बोकटायन है, लिख लो इसको। ये है हमारे पास कार्बोकटायन जो पिछली रिएक्शन में निकला कार्बोकटायन, ठीक है। अब ये कार्बोकटायन जो होगा, अब कौन करेगा यहाँ पे अटैक, कौन करेगा हमारा न्यूक्लियोफाइल, तभी तो ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। अब क्या करेगा, क्योंकि अब वो निकल गया है तो अब अटैक करेगा हमारा वाई नेगेटिव, तो ऐड हो जाएगा वाई नेगेटिव, ठीक है। तो ये जो रिएक्शन होती है बहुत ज़्यादा जल्दी होती है, तो इसे हम बोलेंगे फास्ट। तो ये फास्ट है तो इसका हम रेट डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, इसे लिख लेते हैं न्यूक्लियोफाइल, ओके। और क्योंकि इससे पहले जो निकला है वो भी न्यूक्लियोफाइल ही है, तो ये क्योंकि अभी आया है तो ये है न्यू न्यूक्लियोफाइल, तो ये न्यू न्यूक्लियोफाइल है। और ये क्या करेगा, अब इसमें अटैक करेगा, यहाँ पे ऑफ कोर्स करेगा क्योंकि ये खुद नेगेटिव है और वहाँ पॉजिटिव में जाएगा। ये अब जाएगा यहाँ पर तो ये बन जाएगा सी और ये यहाँ आ जाएगा, अब ये आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये थोड़ा थोड़ा बॉन्ड जो होंगे शिफ्ट हो जाएंगे, ये आर यहाँ पर और ये आर यहाँ पे, ठीक है। ये बन गया हमारे पास। अब क्योंकि हम जानते हैं, हमने पढ़ा था जब हम न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन अभी थोड़ी देर पहले पढ़ रहे थे, जब ये न्यूक्लियोफाइल जो होता है सब्स्टिट्यूट हो जाता है तो उस प्रोडक्ट को हम क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बोलते हैं, ठीक है। सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट कहते हैं कि नहीं कहते हैं, कहते हैं, हमने अभी पढ़ा था। सो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बन गया, ओके। अब यहाँ ध्यान दो, ध्यान से, जब यहाँ पर ये आया तो ये इनकी पोजीशन एज इट इज़ थी, है ना, जैसे ये पहले थे वैसे ही ये अभी भी हैं। बट इससे पहले के स्टेप में देखो, जो ये यहाँ वाला था अल्काइल ग्रुप, ये थोड़ा सा शिफ्ट हो गया, है ना। जब ये निकला तो थोड़ा सा ये शिफ्ट होके इस तरफ आ गया, ये वाला अल्काइल ग्रुप, यहाँ पे जो अल्काइल ग्रुप्स थे, यहाँ दोनों अल्काइल ग्रुप्स थे, तो ये दोनों दोनों शिफ्ट हो गए थे। बट इसमें क्या हुआ, ऐसे ही रहा, इनकी जो कॉन्फ़िगरेशन थी सेम ऐसे ही रिटेन हो गई। तो हम इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि यहाँ पर जो पहले प्रोडक्ट बना था वैसे ही अभी बन गया है। तो इसे हम बोलते हैं सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट तो है ये, बट जब configuration same as it is पहले जैसी ही रह जाती है रिएक्शन के बाद, तो उसे हम क्या कहते हैं, retention of configuration. So retention ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि जैसे कार्बन और अल्काइल ग्रुप्स में यहाँ पर अरेंजमेंट है, सेम वैसे ही रिएक्शन के बाद भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। So it is retention of configuration. ये हो गया, समझ में आ गया। अब हम इसका देखेंगे, क्योंकि हमने अभी देखा रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, तो हम इसका क्या देखेंगे, रेट लॉ भी देखेंगे। चलो अब रेट लॉ देखते हैं, मैकेनिज्म तो हो गया क्योंकि हमें सिर्फ क्या करना था, वाई उसमें ऐड करना था। सो रेट लॉ निकालेंगे हम इसका। रेट लॉ कैसे निकलेगा, रेट लॉ यहाँ देखो, यहाँ था हमारे पास, ये था रिएक्टेंट, ठीक है। और अब क्या होगा इसमें, रेट लॉ लगाएंगे इस वाले स्टेप में, क्योंकि यही वाला है रेट डिटरमाइनिंग। तो रेट लॉ क्या होता है, rate law is equals to, rate is equals to K, और हमारा रिएक्टेंट क्या था, रिएक्टेंट था R three C dash X, ये था हमारा रिएक्टेंट। और ये कितना है, एक है, तो एक ही लिख देंगे, ठीक है। इसका ऑर्डर क्या होगा, इसका ऑर्डर होगा वन, मॉलिक्यूलरिटी वन, ठीक है, दिख रहा है यहाँ पे वन है, ओके। तो ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी भी हमने यहाँ पे लिख दी। अब हम देखेंगे इसका order of reactivity of one degree, two degree and three degree haloalkane towards S N one reaction. तो जो इस रिएक्शन हुए, यहाँ पे रिएक्शन हुआ, तो यहाँ पे अगर haloalkane वन डिग्री हुआ या टू डिग्री हुआ या थ्री डिग्री हुआ तो कौन सा ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो हम देखेंगे। अब पहले हम इसे देखने से पहले इसके डायग्राम्स बनाएंगे, पहले वन डिग्री टू डिग्री का, ठीक है। देखो सबसे पहले बनाएंगे हम one degree, so one degree होगा ये सी एस थ्री और एक्स, ये भी वन डिग्री होगा, और एक अल्काइल ग्रुप होगा वो भी वन डिग्री होगा, होगा कि नहीं होगा, होगा। तो ये हो गया आर, ये हो गया एच, ये हो गया एक्स, ये हो गया एच, ठीक है। अब बनाएंगे हम टू डिग्री, टू डिग्री, दो अल्काइल ग्रुप्स एच और एक्स। फिर हम बनाएंगे थ्री डिग्री, यानी कि तीन अल्काइल ग्रुप्स और एक्स। समझ में आ गया। अब हम देखेंगे इसमें, इसमें रिएक्टिविटी का ऑर्डर देखना है हमें। तो रिएक्टिविटी का ऑर्डर यानी कि जो जब सबसे पहले टूटेगा वही तो सबसे पहले रिएक्ट करेगा। अब ये बात समझनी है आपको ध्यान से। यहाँ देखो, यहाँ पर जब ये एक्स जो होगा फटाफट टूटा, ठीक है, मतलब टूटा, तभी तो ये वाई जुड़ा इसमें, है ना। अब जो चीज़ जितने जल्दी जो होगी टूट जाएगी तभी तो वो दूसरों से रिएक्ट करवा पाएगी। तो यानी कि यहाँ पर जो सी डैश एक्स बॉन्ड है जिसका सबसे जल्दी टूट जाएगा वो क्या करेगा, उतनी जल्दी वो उतना क्या होगा, रिएक्टिव होगा। अब देखते हैं कौन सबसे जल्दी टूटेगा और कौन सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा।
ठीक है, अब सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं ये थ्री डिग्री वाले में, ठीक है, थ्री डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये वन डिग्री है और ये भी वन डिग्री है। तो यहाँ पर देखते हैं आपको order of reactivity between one degree, two degree and three degree haloalkane. तो हम देखेंगे सबसे पहले वन डिग्री वाले में, तो वन डिग्री वाले में तो यहाँ पे कोई अल्काइल ग्रुप है नहीं, सिर्फ हाइड्रोजन्स हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, ये सी डैश एक्स बॉन्ड कब टूटेगा, जब उसके पास क्या होंगे, जो इलेक्ट्रॉन है, ये वाला जो बॉन्ड आपको दिख रहा है, ये वाला बॉन्ड जल्दी टूट जाएगा, है ना। तो ये बॉन्ड कैसे जल्दी टूटेगा, जब ये बॉन्ड टूटेगा तो इजी क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन्स ले जाएगा और ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, तो ये बॉन्ड जो होगा नहीं टूटेगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन अगर कार्बन में कम हो जाएंगे तो वो इलेक्ट्रॉन को ये बॉन्ड तोड़ने ही नहीं देगा, ठीक है। ये बात समझ में आई आपको। फिर उसके बाद क्या है, यहाँ पर हमें दिख रहा है वन डिग्री का में जब होगा एक अल्काइल ग्रुप, तो ये एक अल्काइल ग्रुप होता है, हम जानते हैं ये होता है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप। तो electron R for releasing group ऐसे याद कर सकते हैं आप, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप। तो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होगा तो ये क्या करेगा, थोड़े इलेक्ट्रॉन कार्बन को दे देगा। ये समझो ये थोड़े थोड़े इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कार्बन को इसने दे दिए अपने। तब ये इलेक्ट्रॉन्स जो कार्बन को देगा तो ये फर्दर क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन्स ये एक्स को दे देगा। एक अल्काइल ग्रुप ने दिया, सोचो पास ऑन किया एक्स को, तो अब यहाँ पे थोड़े इलेक्ट्रॉन्स आ गए, ठीक है। होगा हैलाइड ग्रुप जब ये टूटेगा तब क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन पे बनी रहेगी, तो ये जो होगा टूट जाएगा, ठीक है। अब उसी तरह फिर से क्या होगा, हमारे पास है दो अल्काइल ग्रुप्स हैं टू डिग्री में, तो दो अल्काइल ग्रुप्स जब इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप्स होंगे तो हम क्या करेंगे, वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेंगे, ठीक है। और कार्बन में फिर से क्या करेंगे, डेंसिटी बनाएंगे बनाएंगे। और इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है तो फर्दर क्या होगा, ये कार्बन अपने इलेक्ट्रॉन्स को फर्दर पास ऑन कर देगा एक्स को, एक्स को दे देगा, ठीक है। जब एक्स के पास इतने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तो वो भी तब भी आसानी से टूट जाएगा, टूट जाएगा। फिर उसके बाद और आसानी कब होगी इलेक्ट्रॉन को टूटने में, जब तीनों अल्काइल ग्रुप्स क्या करेंगे, अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करेंगे और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएंगे किसमें, कार्बन में। और कार्बन क्या करेगा, तीनों को, तीनों जो रिलीजिंग ग्रुप उस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहे हैं, वो क्या करेगा, फर्दर पास ऑन कर देगा एक्स को, ठीक है। अब जब एक्स टूट जाएगा तब वो क्या करेगा, उसके पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, कार्बन के पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो वो आराम से टूट सकता है, है ना। आराम से टूट जाएगा तो वीक बॉन्ड हो जाएगा। तो ये वाला बॉन्ड क्या होगा, वीकेस्ट बॉन्ड होगा, ये वीकेस्ट बॉन्ड हो जाएगा, क्योंकि ये वाला जो होगा आराम से टूट जाएगा। इसके टूटने के बाद कार्बन को, कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उस पर बनी हुई है तो उसके पास पॉजिटिव है वो, फिर भी क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बनी हुई है तो उसके रिएक्टिव होने के चांसेस सबसे ज़्यादा है, तो वो क्या होगा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा। तो ये वाला बॉन्ड क्या होगा, सबसे ज़्यादा जल्दी टूट जाएगा, इसलिए क्या होगा, मोस्ट रिएक्टिव होगा, ठीक है, मोस्ट रिएक्टिव। अब हम देखेंगे फिर टू डिग्री वाले में, क्योंकि ये थोड़ा कम है, इससे थोड़ा कम है, फिर वन डिग्री वाले में सबसे, फिर ये भी और कम है, फिर उसके बाद ये वाला वन डिग्री आएगा, ये तो और भी कम है, ठीक है। तो वन डिग्री वाले में क्योंकि ये वाला जो बॉन्ड होगा ये टूटने ही नहीं देगा, क्योंकि अगर ये टूट जाएगा तो कार्बन में डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी और उसे देने वाला कोई भी नहीं है यहाँ पे। तो ये वाला जो बॉन्ड होगा वो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो ये क्या है, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है, ठीक है, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है, ये नहीं टूट सकता। ओके, और ये क्या है, वीकेस्ट बॉन्ड है। अब ये स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है तो ये टूटेगा ही नहीं, तो और ये कैसा हो जाएगा, लेस रिएक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैसा हो जाएगा, लेस रिएक्टिव हो जाएगा, और ये लेस रिएक्टिव हो जाएगा तो इसका क्या मतलब हुआ कि हमारा जो थ्री डिग्री वाला कार्बन अल्काइल ग्रुप्स हैं ये क्या होंगे, मोर रिएक्टिव हो जाएंगे, ठीक है। तो अब यही चीज़ हमें लिख देनी है, ऑर्डर हमें समझ में आ गया। अब इसका ऑर्डर क्या होगा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होगा, थ्री डिग्री होगा, फिर होगा टू डिग्री होगा, फिर उसके बाद वन डिग्री और फिर ये वाला वन डिग्री, जो कि सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है और सबसे ज़्यादा सबसे कम जो है ये लेस रिएक्टिव है। ठीक, तो अब रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या हो जाएगा, थ्री डिग्री, फिर क्या होगा टू डिग्री और फिर वन डिग्री, ठीक है। तो ये ऑर्डर हो जाएगा। और इसका रीज़न क्या होगा वो भी मैंने लिखा है। यहाँ पर जो हमें एल्काइल ग्रुप्स दिख रहे हैं वो क्या हैं, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप्स हैं। जितने ज़्यादा ये होंगे उतना ज़्यादा क्या होगा, ये बॉन्ड वीक होता जाएगा, वो क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड कर देगा, फिर कार्बन को कोई इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। सो ये बॉन्ड आराम से टूट जाएगा। तो यही रीज़न लिखा हुआ है यहाँ पे, alkyl groups are electron releasing groups. ये लिखना बहुत ज़रूर है, ज़रूरत है इसकी, क्योंकि यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि यहाँ पे रिलीजिंग ग्रुप कौन है, अल्काइल ग्रुप है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, सी डैश एक्स बॉन्ड क्या हो रहा है, वीक हो जा रहा है। So therefore greater the number of alkyl groups, weaker is the C dash X bond, hence greater is the reactivity. इसी वजह से हमने हमेशा जब हम ये मैकेनिज्म करते हैं तो हम थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड को लेते हैं, ठीक है। इसी का रीज़न, इसी वजह से हम क्या करते हैं, थ्री डिग्री को लेते हैं। तो आपको बस इतना याद रखना है, जो एस एन वन है, वन है तो थ्री डिग्री क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा इसमें, ठीक है। तो थ्री डिग्री इसीलिए लेकर के हम ये रिएक्शन करवाते हैं। सो अब हम इसके देखेंगे questions. Which out of the following more reactive towards S N one reaction. तो एस एन वन रिएक्शन के हिसाब से हमें देखना है इसमें कौन सा ज़्यादा रिएक्टिव है, C H three B R या C H three C H two B R, ठीक है। तो ये है सी एच थ्री, इसका खोल के स्ट्रक्चर बनाओ तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि कौन सा ज़्यादा रिएक्टिव है इसमें। एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, ठीक है। अब ये दूसरे वाले का स्ट्रक्चर, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक सी एच थ्री यहाँ और ये बी आर। अब यहाँ पे आपको फ़र्क समझ में आएगा।
हमने देखा था एस एन वन में, हम जानते हैं एस एन वन में कौन सबसे ज़्यादा होता है रिएक्टिव, थ्री डिग्री, फिर टू डिग्री और फिर होता है वन डिग्री, इतना हमने समझा, ठीक है। और सबसे ज़्यादा तो होता है वन डिग्री वाला, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा वीक बॉन्ड जो होता है वन डिग्री वाले का होता है, ये हम जानते हैं, ठीक है। तो उसमें भी हमने देखा था जिसमें एच एच था, ये देखो यहाँ पर तो ये था यहाँ पे, क्योंकि तीनों जगह एच था, कहीं पर रिलीजिंग ग्रुप है ही नहीं, तो स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड इसका बन रहा था। तो यहाँ पर भी क्या फ़र्क है, यही है। तो ये वाला जो ये दोनों हैं वैसे तो वन डिग्री ही, बट यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन्स हैं इसमें। यहाँ पर एक रिलीजिंग ग्रुप है जो कि क्या करेगा, यहाँ पर इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बनाएगा और ये बॉन्ड आराम से टूट जाएगा। तो ये इन दोनों में से तो ये वाला जो होगा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा और ये होगा वीक बॉन्ड, और जितना वीक होगा बॉन्ड वो होगा उतना रिएक्टिव। तो इसमें से सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा वाला होगा, ये वाला होगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप लिख देना C H three C H two B R is more reactive, is more reactive, इतना आपको लिख देना है और फिर आपको मिल जाएंगे इसमें नंबर्स। नेक्स्ट क्या है, C H three whole thrice C B R and C H three whole twice C H B R. तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एक तो थ्री डिग्री वाला है और दूसरा क्या है, टू डिग्री वाला है। आप चाहे तो इसका स्ट्रक्चर खोल के बना सकते हैं या फिर बंद करके, ठीक है। अगर इसको बंद करके समझ में आ रहा है क्लोज फॉर्म में तो वो ओपन स्ट्रक्चर ना बनाए, ठीक है, पर समझना, समझने के लिए तो आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है तीन इसमें सी एच थ्री ग्रुप्स दिख रहे हैं और ये बी आर से कनेक्टेड है, ठीक है। और दूसरे वाले में क्या है, सी एच जो है एक बी आर और एक दो सी एच थ्री ग्रुप से अटैच्ड है, यानी कि यहाँ पर दो अल्काइल ग्रुप्स हैं और यहाँ पर एक दो तीन अल्काइल ग्रुप्स हैं, यानी कि ये थ्री डी वाला है। और हम जानते हैं थ्री डी जो होता है टू डिग्री से ज़्यादा क्या होता है, स्टेबल होता है एस एन वन के केस में। तो ये हो गया एस एन वन, तो इसमें कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा, ये वाला जो होगा मोर स्टेबल होगा। लिख दो C H three whole thrice C H C B R is more reactive. इतना समझ में आया, ये हो गया। अब हम देखेंगे नेक्स्ट है, अगर आपके पास इस फॉर्म में आपके पास आ जाता है क्वेश्चन कि इन दोनों में से कौन सा अल्काइल हैलाइड जो है ज़्यादा रिएक्टिव है, तो आप क्या करेंगे, ठीक है। ये वाला है क्लोराइड से अटैच्ड है, ये होगा एक कार्बन, ये होगा दूसरा कार्बन होगा और ये होगा दूसरा कार्बन, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे ये वाला कार्बन होगा, एक कार्बन से एक दो तीन, जो एंड्स होते हैं वो कार्बन को डिनोट करते हैं इस तरह की कॉन्फ़िगरेशन में, ठीक है। तो ये वाला क्या है, ये वाला जो कार्बन है, ये वाला कार्बन एक दो तीन कार्बन से अटैच यानी कि ये क्या है, थ्री डिग्री है। ये वाला कार्बन एक दो कार्बन से अटैच यानी कि ये टू डिग्री है। तो हम जानते हैं थ्री डिग्री और टू डिग्री में से कौन ज़्यादा रिएक्टिव होता है। तो ये क्या हो जाएगा, मोर रिएक्टिव हो जाएगा ये वाला, ठीक है। तो बस आपको देखना है कि थ्री डिग्री है कि टू डिग्री है या वन डिग्री है या फिर दूसरा वाला वन डिग्री है सी एच थ्री वाला, ठीक है। तो जिसमें एक अल्काइल ग्रुप होगा वो बिना अल्काइल ग्रुप वाले से ज़्यादा स्टेबल होगा, इतना आपको देखना है। अब ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि C H three F, C H three C L, C H three B R और सी एच थ्री आई में से कौन सा सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा। तो यहाँ पर आप सिंपली देख के बता सकते हैं जिसका बॉन्ड सबसे ज़्यादा जल्दी टूटेगा वही होगा रिएक्टिव, ठीक है। तो हम जानते हैं fluorine, chlorine, bromine and iodine में सबसे ज़्यादा बड़ा बॉन्ड किसका होता है, आयोडीन का होता है, फिर ब्रोमीन का होता है, फिर सी एल का और एफ का तो सबसे छोटा बॉन्ड होता है। हम जानते हैं जिसका जितना ज़्यादा बड़ा बॉन्ड होता है वो उतनी जल्दी क्या होता है, टूटता है। तो यहाँ पर रिएक्टिविटी का क्या ऑर्डर हो जाएगा, सी एच थ्री आई और फिर हो जाएगा, ये हो जाएगा ग्रेटर, इसके बाद C H three B R, फिर C H three C L और फिर होगा सी एच थ्री एफ। ये हमेशा याद रखना है। तो यानी कि जिसका जितना ज़्यादा बड़ा बॉन्ड होगा, आयोडीन क्योंकि सबसे बड़ा है उसका बॉन्ड भी बड़ा होगा, तो वो क्या होगा, जल्दी से जल्दी टूट जाएगा। तो इसका आप रीज़न भी देख लीजिएगा, रीज़न होगा ग्रेटर दी बॉन्ड लेंथ, जो मैंने बताया अभी, बॉन्ड लेंथ जितनी ज़्यादा होगा उतना जल्दी वो टूट जाएगा। Weaker is the bond strength and hence greater is the reactivity. तो आप ये बात ऐसे भी समझ सकते हैं कि जितनी लंबी आपके पास चौक होगी वो उतनी जल्दी आराम से आपकी टूट जाएगी, मगर आपके पास अगर चौ-, चौक जो है बहुत छोटी है तो उसे आपको तोड़ना क्या होगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ऐसे समझ सकते हैं आप, ठीक है। तो greater the bond length, weaker is the bond strength and hence greater is the reactivity. समझ में आया? अब हम देखेंगे SN2reaction, यानी कि सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक बाईमोलिकुलर रिएक्शन, ठीक है। तो इसीलिए इसे हम एस एन टू बोलते हैं। इसको भी हम मैकेनिज्म फॉर्म में समझेंगे, तो ये भी क्वेश्चन के फॉर्म में होगा। Explain the mechanism involved in SN2reaction. तो SN2reaction में क्या मैकेनिज्म होता है ये भी हम समझेंगे, ठीक है। फिर से हम लेंगे इसमें अल्काइल हैलाइड। तो हम क्या करते हैं, इसमें लेते हैं वन डिग्री अल्काइल हैलाइड, ठीक है। तो वन डिग्री अल्काइल हैलाइड है तो दो हाइड्रोजन्स होंगे और एक अल्काइल ग्रुप होगा हमारे पास, ठीक है। तो सी डैश एक्स बॉन्ड में क्या होता है, स्लाइटली ये टूटेगा इस तरफ, तो स्लाइटली नेगेटिव स्लाइटली पॉजिटिव ये हो जाता है। अब इस स्टेप में क्या होता है, जब ये बॉन्ड टूटता है साइमल्टेनियसली जो हमारा इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल आता है वो भी आता है यहाँ पे, ठीक है। तो वाई नेगेटिव जो है यानी कि हमारा न्यू न्यूक्लियोफाइल ये भी साथ में जुड़ता है। तो ये वाला स्टेप भी क्या होता है, स्लो स्टेप होता है, यानी कि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, ठीक है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, ओके। अब ये जो होगा ये स्टेप बहुत ज़्यादा, ये यहाँ पर जो रिएक्शन है बहुत ज़्यादा मेन है, इसलिए आपको ध्यान से समझना है इसको, क्योंकि ये जो प्रोसेस है साथ में हो रही है। ये जो वाई नेगेटिव है ये इसमें भी अटैच हो रहा है, उसी टाइम पे क्या हो रहा है, ये एक्स बॉन्ड टूट भी रहा है। तो देखो अब क्या होता है, यहाँ पर बनता है एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है। देखो क्या होता है, जो कार्बन है, यहाँ पे एक अल्काइल ग्रुप है, दो हाँ हाइड्रोजन से, ठीक है, हाइड्रोजन है। अब यहाँ पे क्या होता है, जो ये वाई होता है सेम टाइम पे अटैच हो जाता है, ये रहा वाई, ठीक है, और ये क्योंकि अब जुड़ चुका है तो ये हो जाएगा स्लाइटली पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से अभी जो नेगेटिव पार्ट है वो वाला अभी नेगेटिव पार्ट गया नहीं है, वो अभी जा रहा है, है ना। तो यहाँ पर अभी वो जो एक्स है हमारे पास हलाइड है वो क्या हो रहा होगा, जा रहा होगा, ये रहा, ये भी बस जा रहा है, तो ये नेगेटिव है और ये होगा पॉजिटिव, ठीक है। तो ये अभी जो होगा पॉजिटिव के फॉर्म में अटैच होगा, ठीक है, नेगेटिव के फॉर्म में अटैच नहीं होगा। समझ में आया? अब क्या होगा यहाँ पर, ये जो अटैच हो रहा होगा और ये जब निकल रहा होगा, इस स्टेट को हम क्या कहते हैं, ट्रांजिशन स्टेट कहते हैं। लिख लो इसे, ट्रांजिशन स्टेट, ट्रांजिशन स्टेट या फिर टीएस भी कहते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। ओके, ये हो गया हमारे पास ट्रांजिशन स्टेट। ये जो स्टेट होती है, क्योंकि जब हम देख रहे हैं ये भी इस तरफ जुड़ा हुआ है, ये भी इस तरफ जुड़ा हुआ है, तो ये स्टेट ऑफकोर्स दिख रही है आपको अनस्टेबल होती है, ठीक है। जब एक तरफ वहाँ से भी ये जुड़ा हुआ है, कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये अभी इस तरफ से निकला भी नहीं है और ये कार्बन की क्या कर रहा है, वैलेंसी को अनफुलफिल कर रहा है, और इसके वजह से क्या होगा, ये होगा जाएगा अनस्टेबल। तो इसी स्टेप में क्या होता है, इसमें मैं आपको नेक्स्ट पेज में बताती हूँ। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, हीट प्रोवाइड करते हैं और ये जो रिएक्शन होती है बहुत जल्दी हो जाती है, क्योंकि अनस्टेबल है तो फटाफट टूट जाते हैं, और टूटने के बाद क्या बनता है, ये जो वाई होता है इस तरफ अटैच हो जाता है, और ये जो कार्बन है इस तरफ से यहाँ पर ये अल्काइल ग्रुप और ये यहाँ पर इसके हाइड्रोजन्स यहाँ पे आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन है पहले से बहुत ज़्यादा अलग है, ठीक है, अलग दिख रही है ना यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन, बहुत ज़्यादा अलग है इसकी कॉन्फ़िगरेशन, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, सब्सटीट्यूट हो। अब क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है सब्सटीट्यूट हो चुका है तो इसे हम क्या कहते हैं, substituent product. Okay, substituent product हो गया। ओके, और क्योंकि यहाँ पर जो पहली कॉन्फ़िगरेशन थी, यहाँ पहली कॉन्फ़िगरेशन में देखो हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन इस तरफ थे और ये वाला अल्काइल ग्रुप यहाँ पे था, बट हाइड्रोजन जब ये वाई ग्रुप यहाँ पे अटैच्ड हो गया तब क्या हो गया, ये हाइड्रोजन इस तरफ से दिखने लग गए, यानी कि ये बिल्कुल इसकी मिरर इमेज दिखा रहे हैं, है ना, तो बिल्कुल उल्टे हो गए हैं ये। तो इसीलिए इस वाली कॉन्फ़िगरेशन को हम कहते हैं इन्वर्जन कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया, उल्टा हो गया है। सो इन्वर्जन कॉन्फ़िगरेशन। तो कॉन्फ़िगरेशन कैसे हो गई इसकी, उल्टी हो गई है, पहले कुछ और थी और अब कुछ और हो गई है, ठीक है। तो ये पोजीशन जो है इसकी बिल्कुल अपोजिट हो चुकी है। तो अब क्या होगा, बच गया हमारे पास एक्स नेगेटिव। तो ये जो होगा एक ही स्टेप में ये सारा प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। अब ये सारा का सारा एक ही स्टेप में होगा, तो ये हो गया हमारा SN2 reaction. तो इसी तरह होती है हमारी SN2 reaction. तो यहाँ पर 1 डिग्री हम अल्काइल हैलाइड ले रहे हैं क्योंकि 1 डिग्री के लिए ही स्टेबल है, ओके। और ये क्या है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, तो इसी का रेट डिटरमाइन होगा, ओके। अब हम देखेंगे इसका रिएक्टिविटी का ऑर्डर, यानी कि order of reactivity of 1 degree, 2 degree and 3 degree alkyl halide in SN2 reaction. तो यहाँ पर देखेंगे हम कि 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या होगा, ठीक है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इसमें क्या होता है एक्चुअली, जितने इसमें अल्काइल ग्रुप्स होते हैं उतना क्या बोलते हैं, जो नेगेटिव पार्ट है यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल है, उसका अटैक करना उतना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है इसमें। क्यों हो पाता है ये, ये चीज़ क्यों है, क्योंकि आप जानते हैं इस वाले रिएक्शन में हुआ क्या, इसमें बना उसी टाइम पर ये क्या हो रहा है, उसी टाइम पर ये इससे अटैच हो जा रहा था, है ना। तो उस टाइम पर जब ये अटैच होगा तो उसके लिए खाली जगह होनी चाहिए उसे अटैक करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमें खाली जगह दिख रही है, यहाँ पे आराम से अटैक कर लेगा, ओके। बट इसमें क्या होगा, यहाँ पे जब ये यहाँ से अटैक कर रहा होगा हमारा वाई नेगेटिव, तो क्या होगा, यहाँ पे अल्काइल ग्रुप है, इसके अराउंड क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स होंगे, होंगे कि नहीं होंगे, यहाँ पर दो होंगे, ओके। और इस इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स के वजह से क्या होगा, अगर क्लाउड्स चारों, चारों तरफ से इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स हैं तो ये जो नेगेटिव पार्ट है हमारे पास न्यूक्लियोफाइल है, ये कैसे अटैक, कहाँ से अटैक कर पाएगा, है ना। तो इसकी वजह से इस फिनोमिना का क्या बोलते हैं, जब हम उसे जो अल्काइल ग्रुप से अच्छे से घिर जाता है उस फिनोमिना को हम कहते हैं स्टेरिक हिंड्रेंस। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्टेरिक हिंड्रेंस हो जाता है। तो ये इस 3 डिग्री के केस में क्या होगा, सबसे ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा घिरा हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा वाई नेगेटिव का यहाँ पे अटैक करना। तो स्टेरिक हिंड्रेंस हो जाएगा यहाँ पर, ओके, स्टेरिक हिंड्रेंस। और स्टेरिक हिंड्रेंस होने की वजह से यहाँ पे अटैक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। और सिर्फ जो ये वाला होगा 1 डिग्री, इसमें सबसे ज़्यादा इजी होगा, थोड़ा इजी इसमें होगा और फिर इसमें थोड़ा मुश्किल और इसमें और मुश्किल होगा इस वाई नेगेटिव यानी कि न्यूक्लियोफाइल का अटैक करना, ठीक है। इसीलिए इसमें क्या होगा, सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस होगा, मिनिमम स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है, मिनिमम स्टेरिक हिंडर, हिंडर करना यानी कि रुकावटें पैदा करना, इसीलिए से हम कह रहे हैं स्टेरिक हिंड्रेंस। और यहाँ पर ये अल्काइल ग्रुप्स के वजह से क्या हो जा रहा है, इलेक्ट्रॉन क्लाउड से गिर जा रहा है, तो वो कहाँ से अटैक करेगा, अटैक करने का कोई स्पेस तो चाहिए जो सिर्फ 1 डिग्री में उसे मिल पाती है। इसी वजह से SN2 में 1 डिग्री वाला ज़्यादा स्टेबल होता है, उसके बाद 2 degree and then 3 degree होता है, ठीक है। इतना बात समझ में आ गई, तो इसे समझ लेते हैं, ठीक है। 1 डिग्री वाला क्या होगा, फिर टू डिग्री वाला और फिर थ्री डिग्री वाला क्या होगा, इसका ऑर्डर होगा रिएक्टिविटी का। सो ये क्या है, डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी, ठीक है। इसके केस में क्योंकि सबसे ज़्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस हो जाएगा उसमें और थ्री डिग्री वाला स्टेबल इसीलिए नहीं हो पाएगा। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगा, वन डिग्री सबसे पहले सबसे ज़्यादा रिएक्टिव, रिएक्टिव होगा, फिर टू डिग्री होगा, फिर वन डिग्री होगा। समझ में आ गया। और वन डिग्री में भी कौन सा वन डिग्री, जिसमें सी एच थ्री होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी। अब हम इसके क्वेश्चंस करेंगे। Arrange the following in decreasing order of reactivity towards S N two reaction. तो आपने देखा एस एन वन में क्या है, एस एन वन में थ्री डिग्री स्टेबल है और एस एन टू में क्या है, वन डिग्री स्टेबल है। तो ब-, समझ में आ रही बात, ये वन है तो यहाँ पे थ्री डिग्री है, ये टू था बायोमोलिकुलर था तो ये क्या है, वन डिग्री है। तो आपको ध्यान रख-, रखना है आपको कि एस एन वन में थ्री डिग्री स्टेबल होता है और एस एन टू में वन डिग्री स्टेबल होता है। तो एस एन टू है यहाँ पे, तो इसका डिक्रीजिंग ऑर्डर आप देखते ही लिख सकते हैं। यहाँ पर ये क्या है, टू डिग्री है, ये है वन डिग्री और ये क्या है, थ्री डिग्री है और ये क्या है, वन डिग्री है। अब वन डिग्री में भी सी एच थ्री वाला वन डिग्री क्या होगा, सबसे ज़्यादा क्या होगा, रिएक्टिव होगा। तो यहाँ पे ऑर्डर क्या बन जाएगा, सबसे पहले आएगा हमारे पास C H three B R, फिर उसके बाद क्या आएगा सी एच थ्री, ये वाला one degree, C H three, C H two B R, और फिर आएगा हमारे पास टू डिग्री यानी कि सी एच थ्री का होल ट्वाइस बी आर, और फिर आएगा सबसे लास्ट में थ्री डिग्री वाला यानी कि C H three whole thrice B R. समझ में आ गया। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन को भी हम देखेंगे इस तरह। ये देखो, अगर इस तरह का स्ट्रक्चर दे दिया आपको बना के, ठीक है, तो तब आपको बताना है एस एन टू में कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। यहाँ पर ये रहा एक कार्बन, एक कार्बन यहाँ, एक कार्बन यहाँ पे, एक कार्बन यहाँ पे, एक कार्बन यहाँ पे, एक कार्बन यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाले के केस में जिससे ये कार्बन, अ, ब्रोमीन ग्रुप अटैच्ड है वो फर्दर सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच्ड है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, वन डिग्री। जिस कार्बन से ये ब्रोमीन ग्रुप अटैच्ड है वो फर्दर एक दो तीन कार्बन से अटैच्ड, तो ये कितना होगा, थ्री डिग्री। ये जिस कार्बन से अटैच्ड है ये वाला कार्बन ब्रोमीन, वो फर्दर दो कार्बन से अटैच्ड है, तो ये हो जाएगा टू डिग्री। तो इनमें से सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा होगा, वन डिग्री वाला, यानी कि पहले आएगा ये वाला वन डिग्री, फिर आएगा ये वाला टू डिग्री और फिर आएगा सबसे लास्ट में थ्री डिग्री। समझ में आ गया। तो इस वाले क्वेश्चन को किस तरह से करना है। फिर एक और इस तरह से आ सकता है C H three F, C H three C L, C H three B R और सी एच थ्री आई। तो इनमें से हम यहाँ पे सेम रहेगा, यहाँ पे हमें सिर्फ देखना है बॉन्ड लेंथ किसकी कितनी है, ये नहीं देखना कि एस एन टू है तो यहाँ पे अलग प्रोसेस होगा। हमेशा रिएक्टिविटी का एक ही फंडा है, जितना ज़्यादा होगा हमारा बॉन्ड लेंथ उतनी जल्दी टूटेगा बॉन्ड और हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, सबसे जल्दी टूट जाएगा सी एच थ्री, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा बड़ा बॉन्ड है, ठीक है, सी एच थ्री एफ। तो सिंपली ये था एस एन वन और SN2reaction. Simple थी ये रिएक्शन, एक बार खुद कीजिएगा और उसके बाद आप इसे खुद लिखिएगा बिना देखे, तब आपको यार और अच्छे से याद हो जाएगी। और पुराना जो कंटेंट है उसे हमेशा याद करते रहना है, तभी ये चीज़ें जो होगी आपको ऑर्गेनिक याद हो जाएगी, नहीं तो आप भूल जाएंगे ये सब चीज़ें। रिवाइज, रिवाइज़ करना और रिवीजन साथ में होना चाहिए, तभी आपको ये सब चीज़ें याद होंगे। सो आज के लिए इतना ही, thank you.